वेरी गुड मॉर्णिंग अडिवडी मैं सभी काज सहगत करता हुआ फिजीज ग्यान मुकेशने एक चैनल पर आज हम लोग सेमी कंड़क्टर जो डिवाइस चाप्टर से उसका सेकंड ले रहे हैं इसके पहले मैंने जो वीडियो बनाया न वहीया वो देखना बहुत ही को दो हिस्सों में बाटा गया है 11 में आधा चाप्टर और 12 में आधा और आपको तो पता हिए हम लोग 11 की पढ़ाई तो घरते नहीं है रेक्टियर मानते तो ऐसे समय पे आप लोगों को मेरा पहला लेक्ट्चर देखना बहुत जरूरी है मैं आगे बढ़ रहाओ आज सेक क्या करना चाते 14 झाला चाता है लेकिन ये डियो इस्तों करते मैं क्या सही में नहीं इसलिए आमने ब्लॉग डियाग्रा में पहले डायोड रक्टिफायर बाद में हमने फिल्टर लगाया था बाद में हमने एक होल्टेज रेकुलेटर तम हमको यह स्मूथ मिला था मतलब स्मूथ तो नहीं मिलने वाला है लेकिन करीब-करीब वह रिपल बोलते है रिपल फैक्टर मतलब एक तरफ मिल जाएगा एक तरफ आणा ऊपर के तरफ ऐसे यह डीसी मिलेगा लेकिन पीवल डीसी नहीं है वाया तो यह आज की लेक्टर में हम लोगों को देखना है कि एस यह साइनोसाइडल हम लोग उसको करने वाले हैं वन सैकल का काम होता है यह वन सैकल में करना है मतलब इसका काम होगा AC इंटो DC बस इड़ेक्टोनिक डिवाइस वीच वर्क ऑन AC into DC alternating current जो हमारे घर प्टे आ रहा है उसको हम लोग direct current में convert करने वाले है voltage बोलो current बोलो जो भी है ना तो चाओ तो बच्चों हम लोग इसके लिए पढ़ने वाले है half view and full view rectifier उसमें दो इस actual में एक बात बताओ हम लोग जो पढ़ रहे ना वो खाली introductory lecture दे से lectures है पहले half view होता है बाद में full view rectifier है बाद में bridge rectifier है वो तो पढ़ते ही नहीं हम लोग हम तो बस एक छोटा मोटा सा touch approach देने की कोशिश करते हैं बस दूसरा खोचे नहीं नहीं बस समझे अगर गलती से आप लोग अगर इंजिनिंग करोगे वो भी electronics and electronic communication system में communication में तब इसको हम लोग details में पढ़ सकते है अभी तो अब को यार only पैचान है पैचान करके देरे बस तो चला हम लोग इसकी लिए पढ़ने जा रहे है half view rectifier आपके boost के हिसाब से 16.2.1 है half half view क्या rectifier पढ़ने वाले है काम क्या है उसका AC into DC का काम होता है किसका वह या rectifier का diagram ट्रॉ करूँ मैं सबसे पहले diagram ट्रॉ करता हूँ जो आपका AC आ रहा है ये ठीक है ये AC आपके गरों में जो आ रहा है उसको हम लोग लगाने वाले यहां पर लिख सकते है 230 hold 50 hard frequency या दोगा आपको लिखना है तो लिख सकते हैं नहीं लिखा तो कोई प्रब्र ये transformer है इस transformer का कम क्या होता है voltage बढ़ा के लो या कम कर क्या आपको जैसे requirement है वैसे कर के सकते हैं कम भी कर सकते हो जादा भी कर सकते हो ठेक है यह है transformer इस transformer से हम लोग कम जादा voltage कर सकते हैं हम लोग इस device में कम ही करते हैं सबसे में बात धान क्या रखना है कम ही करने वाले हैं क्योंकि ये जो डायड ऑपरेट होते हैं एक 6 voltage पे या 12 voltage पे 24 volt पे ऐसे ही ये कम voltage पे ऑपरेट होने वाले डायड इस्तमाल कर रहे हैं दिखा ही दे रहा है आपको ओके 40 वेल है तो ये जो डायड है कम मतलब मुझे बताओ घर में कितना रहे 230 मुझे कितना करना है 24 volt एक कंसेडर कर रहे हैं तो कौन सा होगा step down transformer कम चाहिए तो step down बढ़ा के 230 से 500 होना है तो step up step up बोलते हैं ये step down transformer तो ये लगा है मैंने डायोड डायोड के बारे में भी आपको बताए याद है ना का बुल गए वाया और यहाँ पे लगाएंगे हम लोग ऐसे एक load resistance जिसके across में हम लोग देख पाएंगे मतलब आप लोग यहाँ पे ऐसे अपके बुक्स में नहीं है मैं दे रहा हूँ output voltage मतलब आपने multimeter रहा है भाया घरों में आगर कुछ प्राबलम रहा तो वो electrician क्या लेके आता है multimeter voltage चेक करता है कुछ चेक करता है देखा होगा ना वो यह से दो इसमें डालो तो output voltage यहाँ पे मिलने वाला है ठीक है यह बुक्स में आपके नहीं है चलो मैं बंड रहा हूँ आगे भाया इसको कहते है primary transformer और इसको कहते है secondary transformer S1, S2, P1, P2 नहीं आपके बुक्स में ठीक है कोई प्राब्लम नहीं है आपके बुक्स में A, B, C, D ऐसा लिखा होगा कुछ सबज में आगा है यह है आपका half-fewer active power only one diode इसमाल किया है मैंने क्या बोला यह क्या करेगा देखो इसका फायदा क्या है यह लगाने से number 1 आपको step up या step down voltage कम कर सकते या जादा कर सकते यह इसका एक फायदा है दूसरी बात यह ना इससे जुदा है अलग है इसके लिए यह isolated circuit है इसके करण आपको शौग पी नहीं लगता हम लोग practical लेब में practical करते न मैं एक खुड़ टीचर हूँ भईया मुझे तो पता है तो हम लोग directly wire connect करते क्योंकि 50 hold के नीचे अगर voltage हो हमारा apply के वाला अगर 50 hold के नीचे less रहा या उतना रहा less और equal रहा तो यह voltage का शौक आदिन को लगता नहीं और यह diode तो 6, 12, 24 hold पे operate होने वाला है इसलिए directly wire connect करो यहाँ पे नहीं लगाना है जो हमारा power supply होता है उसको हाथ मत लगाना उसके बार इधर वाले circuit को direct wire connect करो कुछ भी करो हाथ लगाओ इस डायड को कोई शौक नहीं लगेगा guarantee भाईया समझ में आ रहा है ना आपका device अच्छा होना चाहिए यह हाथ लगाओ के बस बागा अशनी 50 लगे लगाना तो ये जो है लेस ओल्टिज रहाँ पचास ओल्टिज उसके ओल्टेज निचे वाला हम लोगों को लगता है एकजामपल एकजामपल घर पे करना है कर सकते देखो आपका चार्जर है वहां पे भी transformer है, charger लगाया ना, तेखो हाथ में पकड़ो, शौक नहीं लगता आपको, कभी लगाया किसी को, आपका charger खराब होतो लगेगा, लेकिन आच्छा होतो नहीं लगेगा, तो यह transformer, ठीक है, दो फाइदे किया, एक तो कम जादा voltage करना, दूसरा, यह isolated होने से, यह risk नहीं है हमारी कि हम लोगों को शौक लगे, चलो, सर पड़ा दो, सबसे पहले देखो, हम लोग पहले यहाँ पे, यहाँ पे, AC voltage अपले करें, यह AC का सिम्बॉल है, देखो, यह AC का होता है, और DC का यह होता है, positive negative DC source है, यह AC source है, यह AC source है, तो हम लोग AC जो दे रहे हैं, यह यह है, अपके books के सबसे, एक, दो, तीन, चार, पाच है, ठीक है, और यह है हमारा AC, जो input दिया गया है, इस circuit को, और यह हम लोगों को DC देखना है, चलो, अब देखो, सबसे पहले, इसको कहते है, positive cycle, यह negative cycle, यह positive, यह negative, यह positive, यह positive, और यह negative, ठीक है, यह line निकालता हो, कि पता लगेगा आपको बाद में, बहुत simple questions, यह, तीन बार के लिए सवाल आ सकता है, दो मार के लिए भी आ सकता है, लेकिन diagram के करन तीन बार काता है, चलो, सबसे पहले मैंने यहाँ पे, primary से यहाँ पे गया, यहाँ पे पहली positive cycle, उपर positive मतलब positive, उपर negative रहा तो negative, देखो, positive cycle, positive cycle देने के बाद मैंने diet को आपको कहा था, इसके पहले वाला lectures, अगर yeast को कहते हैं यह, इसको कहते हैं क्या थोड़, अगर आपका यह higher potential हो, और यह lower potential हो, higher lower की बाद मैंने की थी, higher मतलब positive नहीं है, higher मतलब यहाँ पे 0 hold, यहाँ पे minus 5 hold, तो भी यह higher है, मैं यह, minus 5 सब 0 बड़ा है, तो higher potential है, lower potential रहा, तो diet conduct होता है, conduct होता है, मैंने बताया था, यहाँ पे positive cycle है, अनोड के यह, अनोड है, और यह cathode को negative, मतलब यह है, forward bias में, forward bias में current flow होता है, देखो, positive cycle जब दी, तब diet conduct हो गया, current flow क्या है, समझे, कहां मिलेगा यह, यहाँ पे, डाल दो, multimeter का, मिल जाएगा, output voltage, कुछ ना, कुछ दिखेगा, यह, fluctuation होगा, उसमें, अच्छे बात है, दुबारा, अब क्या आ गया, यह, negative cycle, देखो, यह positive cycle आगी, यह, positive लिया था, अब यहाँ पे, negative स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पे आएगा, negative, यह होगा, आपका, positive, समझें ना, ऊपर negative, क्यों, fluctuation हो रहा है, एसी है ना, एसी का काम होता है, जुम, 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 जुम करना, negative, positive, negative, positive, negative, positive, positive, जो भी, अब negative आ गया, तो यहाँ पे हो गया, negative, और यह हो गया, आपका positive, अब मुझे बताओ, यह, कौन सा डायड है, reverse bias, reverse bias में current flow होता, नहीं है, क्योंकि, इस डायड का काम है, unidirection, unidirection, एक की तरफ से वो current flow कर सकता है, तो मेरा पहला current यहाँ से flow हो रहा था, ऐसे, समयझ में आ रहा है, अब देखो, negative, डायड conduct होगा, क्या, नहीं, current flow होने वाला, नहीं, negative cycle जब थी, तब डायड में से current, कोई भी current flow नहीं हुआ, 0 की ही लईनी, यह दिख रही है आपको, दुबढ़ा यह positive cycle आ गए, positive आ गए तो यहाँ पर positive, यहाँ पर negative, positive आ तो anode है positive को, क्या थड़े, negative को, क्या होगा, current flow होगा, इसमें से ऐसे, ऐसे, ऐसे current flow होगा, positive से negative current flow होता, पता है न आब लोगों को, तो यह डायड conduct हो रहा ही क हो रहा है, क्यों इसको forward बाइस कहते है, पहला lecture देखना बहुत जरूरी है, तो current flow करेगा, इसके across में आपको voltage मिलने वाला है, तो यहाँ पर positive है, अपको मिल रहा है, देखो यह, समझे, कोई tension है भाईया, ओके, दुबारा, यहाँ पर, देखो, negative cycle, यह देखो, यह होगी, यहाँ positive, यहाँ negative, यह positive, डाइड कंड़क्ट होगा क्या, क्योंकि इसके अनुड को यह low potential, और काथड को high potential, तो conduct नहीं होता है, current flow होता, नहीं है, इसके कारण दुबारा यहाँ पर यह, बाद में positive है, दुबारा यह, समझे, मतलब भया, यह जो rectify कर रहे हैं हम लोग, only half cycle rectify हो रही है, पूरी cycle हो रही है क्या, नहीं, इसलिए इसका नाम रखा गया है, half view rectifier, हाप क्यों बोला है, क्योंकि इसके आदी cycle wastage जारी है, और आदी ही cycle rectify हो रही है, आदी cycle में से current flow हो रहा है, इसलिए इसका नाम रखा गया है, half view rectifier, मैं यह इसका disadvantages क्या है, तो उसमें स है half cycle wastage जा रही है advantages advantages तो बोल नहीं सकते लेकिन बोल दूँगा कि इसमें है ना कम खर्चे में ये कर सकते क्या एक की डायडी स्तमल किया है कोई central trap नहीं है कुछ नहीं है बहुत simple circuit बना है ये इसलिए इसका ये फाइदा पैसे कम लगते है एसर पैसे बचाने से क्या है फाइदा है लेकिन कितना wastage डा रहा है ना यहां पर इसका कर्चा कोण उटाएगा तो यहां पर ये cycle जा रही है wastage इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है half view rectifier क्या नाम है half view rectifier समझे कोई tension नहीं होना चाहिए बहुत simple और सिवधा सा logic है इसमें समझ में आ रहा है ये transfer करने का काम करता है voltage बढ़ाने का कम करने का मुझे कम चाहिए सही में इसको ऐसा निकलना चाहिए था देखो ये ये ज़्यादा primary के winding और secondary के कम निकलना चाहिए as per logically आपकी बुक्स में logic नहीं इस्तामाल किया है क्या नहीं किया है देखो वहाँ पर भी ये नहीं winding कमे actually ऐसा लिखना चाहिए था न मैंने एक दो तीन बस हो गए और ये ज़्यादा है देखो ये कम है ये ज़्यादा क्यों क्योंकि ये step down transformer है समझे ना step down come voltage कोई शक है बढ़ना आगे हम लोग आप पढ़ेंगे ये ही half view को full view करने वाले क्या करने वाले fully view देखो इसी को मैं आगे बढ़ रहा हूँ full view rectifier क्या एसर दोनों में डिफरेंस अब भी समझ में आगा आपको दिखाए तो दे रहा है कोई टेंशन ने मैं इसी को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ ठीक है अब देखो बस कुछ नहीं छोटे छोटे चेंजेस करूँगा धान रखना है मैं क्या कर रहा हूँ और क्या नहीं यहाँ पे सेम ही देखो एसी ट्रांसपार्मर वही है यहाँ पे अपका डाइड भी यहाँ पे ओनली एक डाइड इस्तमाल और करेंगे देखो जो डाइड था अपका यह डाइड को एक इस्तमाल किया है ठीक है तो यह जो है ठीक है दो डाइड इस्तमाल किया है बस इसका यहां से आउटपुट लेना हम लोगों को और एक Central Tap बोलते इसको क्या बोलना है? Central मतलब होल्टेज को डिवाइड करने वाला ये है मेरा Load Resistance ये है Output होल्टेज समझे? तो ये डायड को नाम देना है D1 और इसको D2 और ये है Central Tap समझे? क्या क्या मैंने एक डायड बढ़ा दिया Load Regist and IZT से Central Tap इसका क्या होता है होल्टेज को डिवाइड करना है अदा इदर जो अदा इदर जो वाकिये मेरे पीछा हो बस साइकल भी वही है करना स्टार्ट ये देखवा आप क्या होता? फूल यह क्यों नाम रखा गया है उसका सबसे पहले आपको पता है इसी input voltage दिया जाने के बाद यहां पर low voltage आएगा पता है क्यों? क्योंकि ये diet कम voltage पे अप्रेट होते है क्योंकि ये positive cycle मैंने बोला ना positive रहा तो उपर positive negative रहा तो उपर negative तो obviously ये opposite में आने वाली दर आपको क्या कहा है मैंने? अगर किसी diet के इसको कहते है अनोड और इसको कहते है क्या थोड़ अनोड को अगर higher potential हो higher मतलब हम लोग यहां पर positive negative actually positive negative नहीं है higher lower potential है यही गल्ती करते है बच्चे मैंने इसलिए पहला lecture बनाया यहां में जाके देखो higher potential बोला है मैंने और यह है lower potential ठीक है अब मुझे बता बया मतलब हम लोग positive हो लेंगे फिलाल में इसको negative इसके diode D1 के यह अनोड मैंने बोला ना triangle का base अनोड होता है और जो top u होता है वो cathode होता है तो अनोड है positive को cathode है negative को मतलब diode D1 conduct हो रहा है forward bias है forward bias हो रहा है conduct हो रहा है close circuit को हो close मतलब on है मतलब current flow हो रहा है मैंने देखा जब भी positive cycle थी तब diode D1 conduct हुआ है diode D1 conduct हुआ है अच्छी बात है सर बहुत बढ़िया अब देखो नीचे तब भी diode D2 यह reverse bias में था current flow नहीं कर रहा है यह देखो यह current flow नहीं कर रहा है negative sorry ठीक है हाँ बराबर diode D2 is reverse bias है क्यों इसके अनोड को lower potential और इसके cathode को higher potential है तो reverse bias में मतलब जब positive cycle हो तब diode D1 conduct हो रहा है यहाँ कह सकते है forward bias है और D2 है यह reverse bias है बात समझ में आ रही है कब भया यह चालो है मेरी positive cycle जब है तब positive cycle है जब तब की बात चालो है चलो ओके always आप देखना है आप लोगों के हिसाब से मतलब थोड़ी से डाइग्राम को मैं redraw करना जाता हो क्योंकि जगा जगा की भी conditions है ना चलो तो यहां पे हम लोग ठीक है यह डाइग्राम है और यह आपका view from निकालने वालों में ठीक है ओके तो मैंने देखा यहां पे कि डायोड डीवन कंड़क्ट हुआ था यहां ठीक है यहां पे डीवन डायोड डीवन की बात करेंगे यहां पे डीवन और यह टोटल की बात करेंगे ठीक है अपके books के सबसे अब देखो क्या होने वाला क्या होने वाला मैंने कर दिया यहां पे negative cycle start देखो तब diode D1 conduct हो रहा है और D2 conduct हो रहा है क्या नहीं हो रहा है reverse bias में बात में मैंने क्या यहाँ पर negative यहाँ positive आपको पता आनोड को negative हो तो diode conduct होता है क्या नहीं वो current flow नहीं करता देखो यह current flow नहीं करा D1 लेकिन D2 के तरह बाओ इसके आनोड को positive क्या थड़को negative तब यह current flow करेगा विचारा आपना यह से zoom यहाँ आएगा आपके नहीं नाम दिया होगा यह current आ रहा है देखो समझ में आ रहा है कुछ यह है इसे को attention है ओके तब diode D2 conduct हो रहा negative cycle में और D1 conduct ही नहीं हो रहा है D1 conduct हुआ है क्या नहीं हुआ है समझे नेक्स्ट दुबारा यहाँ पे positive यहाँ पे negative positive रहा तो आपको पता है जिसके आनोड में positive वो diode conduct हो यह conduct होगा तो इसमें से current flow होगा यह यहाँ पे आएगा यहाँ पे आने के बाद यह अपना से इंटर टाप से यह आ गया है बस समझा है positive से negative आता है पता है कोई tension है तब देखा मैंने जब positive cycle आ गई तब diode दुबारा D1 conduct होगा D2 reverse bias में गया reverse bias पता है ना reverse bias में current flow होता है क्या नहीं conduct नहीं होता है same to same देखो जब positive आए तब D1 conduct करना है और negative आ तब D2 conduct करना है यहाँ पर यह conduct नहीं होगा और यह conduct होगा मतलब हम देख रहे हैं यहाँ पर इस situation में positive cycle रही तो diode D1 conduct होता है D2 reverse bias में जाता है conduct नहीं होता है current flow नहीं करता है इस समझ में आ रहा है हमको और जब negative cycle हो negative cycle होगा negative cycle D2 conduct होगा negative cycle D2 conduct होगा positive cycle D1 conduct D1 conduct होगा समझ में आ रहा है आपको इन दोनों को अगर combine किया जा तो यह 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 मतलब यह D1 conduct होगा D2 D1 conduct D2 D1 D2 समझे मतलब total cycle पे अगर effect देखा जाए तो full view rectifier हम लोगों को only one cycle पहले sinusoidal थी ना AC में sinusoidal यह DC हो रहा है भी मतलब smooth नहीं मिल रहा है ठीक है answer smoothly नहीं मिल रहा है पता यार लेकिन कुछ ना कुछ तो effect आ गया DC का दिखाए तो दे रहा है भईय आपको कोई tension तो नहीं है मतलब DC का effect तो आ रहा है न मतलब मुझे यह बताना है ठीक है हम लोगों ने block diagram में जो देखा था वो नहीं मिल रहा है क्यूंकि हम लोग तो चाहते है कि ठीक है जो AC है हम लोगों को AC से यह effect मिलता है कौन सा था आपको पताए AC transformer उसके बाद में dioductifier का answer मिलता है हाँ यह के filter लगाने से कुछ effect मिलेगा ठीक है regulator लगाने से smooth मिलने वाला है मतलब हम लोग यहां से यहां जम कर पा रहे है किसके through इस diod के कारण diod से हम लोग एक cycle को rectify कर पा रहे है मतलब देखो यह ripple मिल रहा है इसका नहाम है यह ripple factor ripple factor मिल रहा है यह हमारी ने खुशी की बाद है मतलब हम लोग यहां पर ठीक है खर्चा बढ़ रहा है एक central trap और एक diode खर्चा बढ़ गया लेकिन advantage इसका है कि full cycle को हम लोग rectify कर पा रहे है positive as well as a negative cycle मतलब दोनों को rectify कर पा रहे है थेरी बात समझ में आगी यह positive cycle तब positive देखो ऊपर positive देखो negative cycle रहा तो ऊपर negative नीचे positive तो यह change हो रहा है fluctuation zoom zoom fluctuation हो रहा है तो इसको fluctuation को AC DC sorry यहाँ पर alternate current हो रहा है इसको DC करने की half cycle rectify हो रही थी इसको full करना पढ़ रहा है किसके लिए क्योंकि मैं पूरी cycle wastage ना जाना चाहिए पूरा फाइदा होना इसलिए मैंने full viewer rectifier पढ़ा है आपको कोई शक है दिखाई दे रहा है note down कर सकते हैं अब लोग अच्छी तरस इसको कुछ advantages है इसकी बात करेंगे advantages क्या है full viewer rectifier में सबसे पहले इसकी जो maximum efficiency होती ना वो 81.2 है और half viewer rectifier के maximum efficiency देखोगे तो अपके पास 40.6 percentage होती है तो yeast kit double होती यह main importance है full viewer rectifier का advantages है ठीक है तो rectification takes place in both cycle of AC input मतलब उसका advantages यह सबसे कि negative हो या positive मतलब positive and negative दोनों को rectify कर पर रहा है डायट D1 कर रहा है यहाँ पर D2 कर रहा है लेकिन rectify तो हो रहा है मतलब उसका कहना है rectification जो है बहुत cycle का कर रहा है यह इसका बहुत बड़ा एक फायदा है बहुत बड़ा advantages है efficiency of full viewer rectifier is higher dhyan है भया fully viewer rectifier मतलब अगर आपने देखा हो तो उसकी maximum efficiency जादा है किस से? half viewer rectifier से double a double directly यह इसके advantages है तो यह note down करना आपको advantages क्या क्या है तो सबसे main की दोनो cycle को rectify कर पा रहा है इसकी maximum efficiency जादा है as compared to the half viewer rectifier से तो इसको अच्छी तरह से note down करना आपको जोरू है पहले है ripple factor ठीक है? ripple factor क्या होता है पहले बात करेंगे पहले समझ लेगे कि ripple क्यों नाम रखा है क्या reason क्या इसका तो सबसे पहले एक बात बताता बया हम लोग इस process में कर रहे है AC into DC जो हमारे गर में TV है TV में हम लोगों को DC चाहिए बराबर है तो AC into DC जब करते तब ऐसा नहीं कि मैंने कर गया और हो गया है यह बात नहीं होती उस पर कुछ problems आते है क्या क्या होता है वैसे ripple factor जैसे factors है वैसे ही हम लोग के AC to DC कर रहे है तो भी AC का कुछ component DC में आ जाता है वो unwanted है undesirable है नहीं होना था लेकिन आ रहा है तो ऐसे factor को इसी factor को हमने नाम दिया है ripple factor कुछ points आपके books में भी दिया गया है मैं चाहता हूँ DC लेकिन उसमें mix up होके आ रहा है क्या AC जैसे कि पहले noise communication system में इलोंट में पढ़ा था अपने noise noise क्या होता है unwanted undesirable sound मतलब जैसे कि मैं सुनना चाहता हूँ आपकी आवाज लेकिन मुझे बीच में कुछ आवाज आ रही है undesirable है वैसे हम चाहते थे DC चाहते थे लेकिन AC उस component में आ रहा है DC की component में AC mix up हो रहा है और उसके कारण क्या रहा small fluctuation हो रहा है AC का आ रहा है इसको हम ripple कहते है मतलब output of rectifier consider small fraction of AC कुछ AC का component आ जाता है नहीं होना था मैं चाहता हूँ क्या नहीं तो भी कुछ AC का small fluctuation आ जाता है मेरे किसमें component along with DC DC में आता है उसको हम ripple कहते है मतलब आप लोग क्या कर रहे है AC into DC कर रहे लेकिन pure DC आ रहा है क्या नहीं जैसे कि मैं बात बोल रहा हूँ 80% 80% DC आ रहे है लेकिन 20% unwanted है नहीं होना था वो आ रहा है AC का कुछ small fluctuation इसको हमने ripple का है this ripple is undesirable ripple undesirable नहीं होना था and responsible for fluctuation of rectifier तो rectifier का जो output है वो fluctuation दे रहा है मैं तो DC चाहता हूँ ना मैं तो directly DC चाहता हूँ ऐसे लेकिन कुछ fluctuation आ रहा है और वो responsible जो fluctuation जो हो रहा है zoom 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 यह fluctuations आ रहा है किसके कारण undesirable AC introduced हो रहा है इसलिए third point is effectiveness of rectifier depend upon the magnitude of ripple component in its output मतलब effectiveness जो होता है rectifier का depend होता है आपका ripple का component कितना है कितना component output में आ रहा है उसके उपर हमारा effectiveness depend है smaller ripple मतलब ripple जितना छोटा उतना rectifier more effective होगा मतलब ripple नहीं 0 रहा तो output तो बहुत ही अच्छा मिलेगा बहुत बढ़ी है बात है लेकिन small fluctuation AC का होने इसे मतलब जितना AC का small small करते जाओगे देखाओ हमने इसके पहले भी पढ़ा था याद होगा जो block diagram देखो मैंने बोला था हमने AC भीजा था ऐसे याद है इससे हम लोग कर रहे थे ऐसे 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 याद आ रहा है बाद में यह किसे डायर रेक्टिफार बाद में filter लगाने से थोड़ा भी आ रहा था बाद में हमने voltage regulator से smooth आ रहा था यादेना आप लोगों को तो वही तो चीज है जितना आपका ripple कम होगा उतना rectifier अच्छा बनेगा inversely proportional जैसा relation लग रहा ripple factor कम करो मेरा rectifier smoothness बहुत आच्छा मिलने वाला है समझ मैं आ रहा है यह point a point a points अभी cover किये उसको देखो इसको और एक define बना सकते है ripple factor ripple factor की ripple की क्या है जो small fluctuation of ac introduce हो रहा है dc dc में कुछ आ रहा है dc के साथ साथ आ रहा है पानी आ रहा है लेकिन पानी के साथ कुछ चोटे-चोटे particles भी आ रहे है वह ऐसी चीज है हम तो पानी मान रहे है ना उसको तो ऐसे कुछ आ रहा है उसको ripple का है लेकिन the ratio of rms value of ac component to the value of dc component of the rectifier output is quite the ripple factor मतलब dc में ac कितना introduce हो रहा है इनका ratio को हमने ripple factor का बया क्या का है ripple factor क्या है the ratio of rms value of ac component to the value of dc component rectifier output is quite the ripple factor उसको क्या कहना है आपको ripple factor ripple factor समझ में आ रहा है मतलब आपको चाहिता dc उसमें ac कितना आ रहा है इनका ratio जैसे का हम लोग लगते है ना मुझे physics में 100 में से sir 85 numbers आ गए तो मुझे चाहिए dc मुझे 100 के 100 चाहिए लेकिन 85% number मिले वैसे कितने में से कितने मिले मतलब pure dc में से इसमें ac कितना introduce हो रहा है अंदर आ रहा है घुसरा अंदर इसी को हम लोग ripple factor कहेंगे ठीक है उसके बाद में हम लोग filter देखने वाले मतलब हमने देखा है कि यह था इससे यह बना दिया लेकिन कल यह बनाने वाले यह मतलब यह दो मिल रहे ना आप से हम फुल्य रेक्टिफायर चाहिए हम लोग थोड़ा सा smooth और करेंगे उसको कोशिश कर रहे मतलब हम लोग आगे आगे चप्ट को बढ़ाने वाले तो बच्चों यह था आपका आज का लेक्टिस कल हम लोग filter circuit क्या होता है उसको पर डीटेल में एक लेक्टिसर बनाएंगे तब तब बच्चों सबको शेर करने की कोशिश करना लाइक करना है सब्क्राइब नी करना है झाल झाल